दोस्तों, हम सब हर साल दीपावली का त्यौहार मनाते हैं और बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। सभी के घर दियों और रंगीन लाइटों से सजी होती है और साथ ही ना जाने कितने ही पटाखे चलाए जाते हैं। पर क्या कभी आपने सोचा है कि हम दीपावली का त्यौहार क्यों मनाते हैं और इसके पीछे की वजह क्या है? तो आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि हम दीपावली का त्यौहार क्यों मनाते हैं और इस त्यौहार को मनाने के पीछे क्या कारण है। तो आइए जानते हैं। अगर आप Ramayan की पूरी कहानी जानते हो तो आपको ये बात ज़रूर पता होगी कि श्री रामचंद्र जी को चौदह वर्ष वनों में रहना पड़ा था। कारण कि राजा दशरथ ने तृतीय पत्नी रानी कैकेयी के कहने पर श्री रामचंद्र जी को चौदह वर्ष वनवास का आदेश दिया था, जिसे उन्होंने खुशी खुशी स्वीकार कर लिया और फिर वो अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ चौदह वर्ष के वनवास के लिए चले गए। अयोध्यावासी श्री रामचंद्र जी को बहुत मानते थे, उन्हें भगवान की तरह पूजते थे। वनवास की बात सुनकर सभी अयोध्यावासी बहुत दुखी हुए, लेकिन उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी। अयोध्यावासी चौदह वर्षों तक श्री रामचंद्र जी की प्रतीक्षा करते रहे। फिर चौदह वर्षों बाद श्री रामचंद्र जी वनवास काटकर वापस आए तो अयोध्यावासियों की खुशी का ठिकाना ना रहा। उन्होंने इसी खुशी में श्री रामचंद्र जी के स्वागत के लिए दिए जलाकर उनका स्वागत किया और यही परंपरा बन गई। इसलिए दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ Share करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो comment करें और चैनल को Subscribe करें। बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए नॉलेज ज्ञान टीवी।